लागतार हो रही बारिश देश के कई हिस्सों में मुसीबत बनती जा रही है तो पहाड़ी इलाकों में लागतार हो रही बारिश से गंगा एक बार फिर से उत्तर प्रदेश में उफान पर आ गए बिजनौर बैराज से 390 क्यूसक पानी के छोड़े जाने के बाद गंगा का जलस्तर बढ़ने लगा है खादर छेत्र के निचले कुछ इलाकों में तो कई जेकह बार जैसे हालात हो गया है जबकि कई गाओं के लिए पानी जलजला बन चुका है हलाकि गनीमत यह है कि प्रसाशन अपनी ओर से पूरी मुश्तादी दिखा रहा है लोगों तक मदद पहुचाई चा रही यह रस्क्यू ऑपरेशन तेज गया गया है पहाड़ों पर हो रही लगातार बसात के बाद मैदान इलाकों में भी असससाब दिख रहा है और इस समय मौझूद है जनपद हापुर के गड़ मुक्तेश्वर के खादर छेतर में जहां हालात कुछ बदले हैं तो निचले स्तर के जो इलाके हैं उनमें चल भराव की स्तिती हो गई है यहाँ पर निरिक्षण के लिए गड़ मुक्तेश्वर के जो उपचला दिकारी हैं वो पहुंचे हैं जानेंगे कि किस तरीकी की यहाँ पर विवस्ताय हैं और यहाँ पर किस तरह की जो है जो ग्रावीन है उनको परिसानी हो रही है लेकिन अभी जो है साहुलियत की बात यहीं कि अभी किसी भी आबादी इलाके में पानी नहीं पहुंचा है हम अभी जिस इलाके में हैं वह जो है इनायतपुर गाउं का गैर आबाद इलाका है लेकिन जिलाइदिकारी महोदया भी बीच बीच में आकर यहां पर निरेक्शन करती रही है और उनके शक्त निर्देश हैं कि किसी भी ग्रामवासी को कोई समस्या ना हो सबसे बड़ी बात हो जाती है कि सर जिस तरीके से मुख्य मार गया यहां पर पानी भर गया तो निकासी जो लोग है वो अपने घरों से जब भार निकलते हैं बहुत सरी जरूरत की चीजों के लिए तो उनको आवा चाहिए में दिक्कत हो रही है कि जिसको भी चारा काटने जाना होता तो वो इसी मार के तरू इस जो है नाव से जाकर चारा अभी जल स्थर जो है उसकी क्या इस्तिती है और जो लोग है यहां पर क्योंकि जिस तरीके से यहां पर जल भराब हुआ है तो बहुत सरी बीमारिया भी उसमें उत्पन हो जाती हैं तो स्वास्ते भाग की तरफ से और बहुत सरी चीजे जो हैं उन पर कैसा काम किया जा रहा है जैसे हमारा जो गंगा नगर जो गाउं है उसमें कल कुछ लोगों के बीमार होने की जो आई थी खबर तो उसके लिए तुरन थी यहां से जो है जो है आफिल से भी पानी काफी कम हो गया जो तीन लाख नब्याजार पानी छोड़ा जा रहा था वहां से वह इस समय एक लाख पैंतिस जार के असपास हो गया तो पानी कम हो गया और गाउं में भी जैसा आप खुद भी देख सकते हैं कि जहां कल पानी आगे तक था अब समय लग सकता है लेकिन इसके लिए पैनिक होने की जरूत नहीं है क्योंकि सासन प्रसासन की तरफ से जरूरी निर्देशों का पालन करने के लिए जिले के अधिकारी लगातार ग्राउंड पर जो है वो निरिक्षण करते नजर आ रहे हैं अब देखना होगा कि जिस तरीके से समय बदलता है तो इस्तिती बदलने में कितना समय लगता है रफ्तार मीडिया के लिए हापुर से सोनू उपाध्या की रिपोर्ट पहाड़ों पर